नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सलमान, स्वागत करता हूं आप सभी का Trending World में। तो आज है चार तारीख यानी कि करवा चौथ की रात, और कल है पांच तारीख, कुछ नया यानी कि आज भी फेस्टिवल, कल का दिन भी फेस्टिवल। कल हमें ग्यारह बजे शहनाज कौर गिल का वादा है सॉन्ग देखने को मिलेगा। जी हाँ, शहनाज गिल खुद इस सॉन्ग के लिए बहुत एक्साइटेड है, अपनी इच्छाएं इंस्टाग्राम अकाउंट पर जाहिर कर रही हैं और सारे फैंस तो वैसे हैं ही एक्साइटेड कि ग्यारह तारीख को हम शहनाज कौर गिल को, सॉरी ग्यारह बजे हम शहनाज गिल का सॉन्ग देखेंगे पाँच नवंबर, जो कि रिलीजिंग डेट है। कल सुबह हमें सॉन्ग देखने को मिल जाएगा। शहनाज गिल धीरे धीरे करके उसके लिरिक्स बताती हुई नजर आ रही हैं अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर। पहले उनका स्टोरी सामने आया, तेरे बिना जिए तो क्यों, ये सवाल बार बार आता है, तेरा अगर ना हो सके किसी और के ना होंगे वादा है। ये शहनाज गिल का फर्स्ट स्टोरी। अगर हम सेकंड स्टोरी देखें तो यहां पर भी शहनाज गिल ने लिरिक्स, लिरिक्स बताएं, तेरे बिना मैं कुछ नहीं, तेरे बिना मैं कुछ नहीं। ये लिरिक्स कहाँ जा रहा है भाई, आप बहुत अच्छे तरीके से आपको पता ही है। तेरे बिना मैं कुछ नहीं, ये ख्याल बार बार आता है, तेरे अगर ना हो सके किसी और के ना होंगे वादा है। ये शहनाज गिल का सेकंड था। अब थर्ड शहनाज गिल का स्टोरी जो है वो, किस्सा ये क्यों आधा रहा, किस्सा ये क्यों आधा रहा, ये मलाल बार बार आता है, तेरे अगर ना हो सके किसी और के ना होंगे वादा है, वादा है। ये शहनाज गिल कहती हुई नजर आ रही हैं और नीचे इन्होंने कैप्शन भी दिया हुआ है, वादा कल पूरा करते हैं, कल ग्यारह A M Y R V Y R L original YouTube channels के ऊपर ये सॉन्ग जो है वो रिलीज होगा। यहाँ पर इन्होंने स्वाइप अप का भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो ये शहनाज गिल के हाल ही में लगातार रिएक्शंस सामने आते जा रहे हैं, जो कि शहनाज गिल भी अपनी एक्साइटमेंट जता रही हैं। एक वीडियो तीन घंटे पहले सामने आया था,
एक दिन बाकी है गाने का,
एक दिन रह गया, एक दिन। सो अब वेट खत्म, बट रात बहुत लंबी है यार। हाँ चलो।
तो देखा, ये शहनाज कौर गिल का भी तीन घंटे पहले ये वीडियो सामने आया था, मैंने चैनल पर भी इस वीडियो को शेयर किया था और अब एक्साइटमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा बनी हुई है। सब्र नहीं हो रहा, बस जल्द से जल्द ग्यारह बजे और जल्दी ही ये सॉन्ग हमें देखने को मिले। फिलहाल रिव्यू करूंगा सॉन्ग का, क्या रहेगा क्या नहीं, तो देखना मत भूलना सॉन्ग को, और फिर मैं रिव्यू करके बताऊंगा क्या है इस सॉन्ग का रिजल्ट, जो सोशल मीडिया के रिएक्शंस उठाकर लेकर आएंगे आपके सामने। फिलहाल बने रहिए मेरे साथ अपडेट्स के लिए, अपडेट सामने आती रहेंगी, आपसे मेरा काम है शेयर करना। जिन्होंने इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लीजिए, ताकि आने वाली अपडेट्स पल पल की आपसे मिस ना हो सकें।